नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। दोस्तों, आज हमने आपके लिए महाशिवरात्रि स्पेशल तैयार करे हैं व्रत वाले सामक के लड्डू। तो चलिए बनाते हैं इस डिलीशियस रेसिपी को आपके साथ। इसे बनाने के लिए हमने लिया है एक कप भरकर सामक। तो मेज़रमेंट कप से हमने इसे मेज़र करा है और एकदम साफ है हमारा जो सामक का चावल है, आप देख सकते हैं, ये देखिए। और अब हम इसे भून लेंगे। तो इसे भूनने के लिए हमने एक पैन गरम होने रखा है और उसमें डाला है हमने एक चम्मच घी। तो घी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे अपना सामक। तो इसे बहुत से नामों से जाना जाता है, इसे मोरधन भी कहा जाता है। और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाएँगे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। तो आप देखेंगे अभी इसका कलर एकदम सफ़ेद है। जैसे जैसे ये पकेगा इसका हल्का सा कलर बादामी हो जाएगा। और ये हल्का सा फूल भी जाएगा। तो देखिए हल्का सा फूल चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। बस हमें इसे इतना ही पकाना है। फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे एकदम हम ठंडा कर लेते हैं। तो हमने इसे ठंडा कर लिया है, आप देखिए। और मिक्सी में हम इसका एकदम बारीक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से हमने इसे बारीक पीस लिया है, ये देखिए आप। और इसे रख देते हैं एक बार हम साइड में। अब एक कढ़ाई गर्म होने रखेंगे, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। और घी के साथ ही हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई बादाम। तो हमने सिर्फ बादाम का यूज़ करा है, आप अपने मन चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और बादाम को अच्छे से भून लेंगे। बादाम हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने पीसे हुए सामक को।
तो बहुत ही जल्दी ये लड्डू तैयार हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। तो सामक को हम पहले ही घी में भून चुके थे तो हमें इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएँगे चार से पाँच मिनट के लिए। चार से पाँच मिनट तक हमने इसे पकाया है तो ये आप देखेंगे कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। कुछ इस तरह से। और अब हम इसमें डाल देंगे नारियल का बूरा। तो आधा कप हमने लिया है नारियल का बूरा और उसे भी मिक्स कर लेते हैं। एक से दो मिनट तक हमने नारियल के बूरे के साथ इसे पकाया है और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे देसी शक्कर। आप चाहें तो चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इससे जो हमारे लड्डू हैं और भी हेल्दी हो जाते हैं। तो देसी शक्कर को भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ डालेंगे हम इसमें आधा कप भरकर मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम को हमें एकदम स्लो रखना है। और मिल्क पाउडर डालने के बाद ये नीचे चिपक सकता है तो हम फ्लेम को स्लो रखेंगे और तले से हिलाते हुए इसे पकाएँगे। तो ये देखिए, सारे सामान अच्छे से मिक्स हो चुके हैं हमारे और अभी हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, पहले हम इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और किसी बाउल में हम इसे निकाल लेते हैं।
तो हमने इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल लिया है और हल्के गरम में ही हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप घी। तो घी को अच्छे से हमने गरम कर लिया है और इस गरम घी को हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो पहले हम घी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसी के बाद हम इसमें डालने वाले हैं वन फोर्थ कप हल्का गरम दूध। तो दूध को भी हम मिक्स कर लेते हैं, जिससे हमारे जो लड्डू बनना है बहुत ही इजी हो जाएगा। और घी और दूध को हम अच्छे से हाथों की सहायता से मिक्स कर लेंगे। अब तैयार कर लेते हैं इसके लड्डू। तो हमने कुछ इस तरह से इसके लड्डू तैयार करे हैं। ऊपर से हमने इसे कोकोनट से कवर कर दिया है कोकोनट पाउडर से। तो दोस्तों तैयार है हमारे डिलीशियस से व्रत वाले लड्डू। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.